Hello friends, welcome to WsCube Tech. इस वीडियो में हम ये जानेंगे एक business flyer कैसा कैसे बनाया जाता है, कैसे उसमें इमेजेस को यूज़ करके एक डिज़ाइन तैयार किया जाता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। एक business flyer के लिए मैं ए फोर साइज़ का डॉक्यूमेंट लेता हूँ, आर्ट बोर्ड लेता हूँ और लेट्स से इसी साइज़ का मुझे एक business flyer बनाना है या एडवर्टीज़मेंट बनाना है या कोई भी एक flyer design करना है, तो उसके लिए मैंने ये साइज़ लिया है। इसको साइज़ को लेने के बाद में हम इसमें कुछ पहले बैकग्राउंड तैयार करेंगे, उसके बाद में टेक्स्ट का लिखेंगे, प्रेजेंटेशन करेंगे, लोगो कैसे प्लेस करना है, लोगो कहाँ लगाएंगे, कैसे बनाएंगे, लोगो के लिए एक सिंपल एग्जांपल कैसे यूज़ करेंगे। तो चलिए मैं सबसे पहले पेन टूल से कुछ क्रिएट करता हूँ। यहाँ से ऐसा एक तैयार करता हूँ, कलर मैं लेता हूँ जैसे ये, और इसमें अंदर से भी मैं कुछ इस तरह से और मिला देता हूँ कुछ ऐसे। कलर इससे थोड़ा डिफरेंट लेंगे, इसमें हम सेलेक्ट थोड़ा डार्क शेड ले लेते हैं। आउटलाइन इन दोनों में नन करेंगे, सेलेक्ट आउटलाइन नन। यहाँ मैं इसको थोड़ा ऐसे बड़ा करना चाहूँ तो बढ़ा सकता हूँ, इधर की तरफ से ऐसे फैलाना चाहें तो ऐसे फैला सकते हैं। और एक अगर और इस तरह से मुझे शेप बनाना हो तो मैं यहाँ से इसी पेन टूल की हेल्प से ये मैं बना लेता हूँ। इसमें कलर चेंज कर देते हैं, बिल्कुल वाइट कलर डाल देते हैं। आउटलाइन नन करेंगे। अभी जैसे आउटलाइन में कलर आ गया है, हमें आउटलाइन कलर नहीं चाहिए और इसको ऊपर लेंगे, कलर इसका वाइट करेंगे। ये मैंने यहाँ लोगो मैं दिखाना चाहता हूँ कि भाई ये लोगो यहाँ हो, तो उसके लिए मैं एक लोगो के लिए सिंपल सा कुछ भी एक ड्रॉ करता हूँ और इसके लिए मैं प्लेस तय करता हूँ भाई यहाँ से यहाँ तक मुझे लोगो ड्रॉ करना है। इन दोनों को सेलेक्ट करके माइनस कर देंगे। ये शेप लिया तो थोड़ा बड़ा ले लेते हैं, ऑल्ट के साथ में ड्रैग करते हुए को भी हम माइनस, ये देखिए कुछ इस तरह से, और इसी को मैं कंटिन्यू कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल के भी मैंने ये एक अज्यूम किया है कि हमारा ये एक लोगो है, तो हम ऐसे लोगो भी बना सकते हैं। इसको मैं माइनस कर देता हूँ, शेप मर्ज ऑल्ट के साथ।
कलर चेंज करते हैं, एग्जैक्ट सेंटर में प्लेस कर देंगे इसको, हॉरिजॉन्टली वर्टिकली लाइक दिस। ये मान लीजिए हमारा एक यहाँ पे प्रेजेंट करना है लोगो, तो मैंने इस तरह से इसे सेलेक्ट किया है और कलर थोड़ा ऐसे चेंज कर देता हूँ। ये मान लीजिए हमारा ये लोगो है। तो हम एक एग्जाम्पल के तौर पर कि भी business flyer कैसे बनाया जाता है वो मैं बता रहा हूँ आपको। तो मैंने इन टूल्स की हेल्प से एक लोगो तैयार किया है। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, अगर हम कोई लोगो का नाम देना चाहें तो नाम भी दे सकते हैं। मैं यहाँ लिख देता हूँ लोगो हेयर, और इस टेक्स्ट की जगह हम नेम भी टाइप कर सकते हैं, नेम का प्रेजेंटेशन कर सकते हैं, बोल्ड इटैलिक जैसा लेना है। मैंने ये लिया है, इसको मैंने एक point outline, change the colour, ये मैंने ये सेटअप किया यहाँ पे इस लोगो को। ठीक इसी तरह से मैं बैकग्राउंड में नीचे की तरफ से भी कुछ डिज़ाइन करना चाहता हूँ, तो ये मैंने पेन टूल से सेलेक्ट किया, sorry pen tool, pen tool लेने के बाद यहाँ से कर देंगे एक ऐसे, सॉरी वापस करते हैं इसको, यहाँ से यहाँ इतना कर लेके ये कर लिया और यहाँ से end start straight line end करेंगे। थोड़ा सा ये टेढ़ा रह गया तो हम एक पर्टिकुलर एंकर पॉइंट को सेलेक्ट करके ड्रैग करते हुए इसको सीधा कर देंगे। अब आती है बात कलर की, तो मेरे को कलर यहाँ ये ऐसा चाहिए तो मैं कलर इस तरह से चेंज करूँगा। श्यान कलर का मुझे एक बनाना है, तो वापस अलाइन कर देता हूँ, एग्जैक्टली लाइन के चारों तरफ इक्वल होना चाहिए। एक और मैं ऐसा एक क्रिएट करता हूँ, कलर चेंज कर लेते हैं इसके, थोड़ा डार्क ले लेता हूँ इससे, और तो मैं इतना कर देते हुए ये कुछ मैंने किया, नहीं समझ में आया, वापस मैं इसको ड्रॉ करता हूँ, ऑल्ट एंड लेफ्ट क्लिक से इसको सीधा करेंगे, टूट गया, वापस से आ, मैं नया भी बना सकता हूँ और इसी को मैं चेंज कर सकता हूँ। कॉपी करेंगे, फ्रंट में पेस्ट करेंगे, थोड़ा इसको नीचे की तरफ लाते हुए, और ये जो एंकर पॉइंट है इनको हम सेलेक्ट करते हुए चेंज करेंगे ऐसे। मैं यहाँ पे एक ऐसा flyer टाइप बनाना चाहता हूँ, तो selection anchor to anchor point को सेलेक्ट करेंगे और इससे मैं कर्व अप्लाई कर देता हूँ। मुझे यहाँ पे ऐसा कर्व चाहिए था और ऑल्ट की के साथ में मैं इसको वापस सीधा कर लेता हूँ, यहाँ से सीधा, और इधर से भी कर्व देंगे कुछ इस तरह से, ऐसे ले कर लिया। और ऑल्ट की से इसको मैं सीधा रखते हुए, सॉरी पहले ऑल्ट की से इसको मैं ऐसे यहाँ से इसको डायरेक्शन हैंडल को पकड़ के सीधा कर देता हूँ। सेलेक्ट एंकर पॉइंट, जितना कर्व इन एंड आउट करना है ऐसे मैं ये ले सकता हूँ। ये लेने के बाद में चेंज कलर का भी कलर चेंज करेंगे। थोड़ा हमें डायरेक्शन हैंडल्स के प्रॉपर्टी चेंज करनी होगी। जैसे ये है, इसको मैंने सेलेक्ट किया, थोड़ा ऊपर की तरफ इसे नीचे लेते हैं और यहाँ पे यहाँ से हम इसका कर्व ऑल्ट के साथ एडिट करेंगे। अभी थोड़ा कर्वनेस मुझे यहाँ कम चाहिए, यहाँ ज़्यादा चाहिए, थोड़ा इतना चाहिए। तो ये मैंने एक लिया, आउटलाइन इसमें से नन कर देते हैं। इसको हम डुप्लीकेट करना चाहें डुप्लीकेट भी कर सकते हैं। ब्रश टूल से मैं कलर देना चाहूँ दूसरा तो मैं एक कलर ले सकता हूँ, जैसे वाइट लिया, तो सॉरी इसको सेलेक्टेड था, डीसेलेक्ट करेंगे। कलर वाइट है हमारा ब्रश का, और जिस वे में लाइन है उसी वे में इस लाइन को हम यहाँ ड्रॉ करेंगे। अब इसमें कलर हमें वाइट देना है, चेंज करेंगे इसको, चेंज कलर वाइट, थोड़ा ये लगे, इसी को मैं यहाँ पे डुप्लीकेट कर देता हूँ। ये दो तरह का मैंने flyer का लिया एक डिज़ाइन। अब ये जो बाहर की तरफ जो क्रॉस जा रहे हैं इनको हमें चेंज करना है, डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए मैं इसको इसकी अपीयरेंस चेंज करूँगा, एक्सपेंड अपीयरेंस, और इनको सेलेक्ट करते हुए शेप मर्ज टूल से माइनस कर दूँगा। इसे सेलेक्ट नहीं किया था, इसको सेलेक्ट करेंगे, shape merge tool, shape merge tool को सेलेक्ट किया एंड शेप मर्ज से, तो इनको बराबर इक्वल ले आएंगे। ये मैंने कुछ लाइनिंग वगैरह ऐड की। टेक्स्ट सर्कल, यहाँ एक बड़ा सा सर्कल बना देता हूँ मैं, कलर थोड़ा इससे डार्क ले लेते हैं। कंट्रोल सी कंट्रोल वी करके एक नया ऑब्जेक्ट इसके अंदर सेंटर में बना सकते हैं, या फिर मैं इसको ऑफसेट पाथ कर देता हूँ। इस ऑफसेट पाथ की हेल्प से इसका अंदर की साइज माइनस टू।
राउंडेड, राउंडेड ऑलरेडी है, फोर माइनस फोर एम एम, और ज़्यादा लेना है तो माइनस टेन एम एम अंदर की तरफ, ये इतना लिया। ओके, कलर चेंज करते हैं, इसका वाइट कलर ले लेते हैं तो डिस्प्ले हो जाएगा रिवर्स टाइप। यहाँ मैं टाइटल, टाइटल यहाँ लिखेंगे कोई भी, जैसे flyer में डिज़ाइन का जो भी नाम है या जो भी प्रोडक्ट का हम डिज़ाइन तैयार कर रहे हैं या flyer बना रहे हैं तो उसका हम यहाँ टाइटल देंगे। तो मैंने दे दिया जैसे टाइटल, और इसकी जगह कुछ भी हो सकता है। 2020 मैंने टाइप किया, कलर चेंज करेंगे, प्रेजेंटेशन इसका कलर का हम ऐसा देंगे, और कलर गाइड की हेल्प से हम वेरिएशन ले सकते हैं कलर के। ये मैंने कुछ इस तरह से, और कंपनी का नाम बड़े अक्षरों में, इसको मैं कंट्रोल शिफ्ट से बड़ा करूँगा, full stop, control shift and full stop से हम पर्टिकुलर टेक्स्ट को सेलेक्ट करके यहाँ से रीसाइजिंग कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, बड़ा छोटा करना चाहें। ये मैंने यहाँ, ये एक मैं एग्जाम्पल सेट कर रहा हूँ कि भी किस तरह से हम एक डिज़ाइन तैयार कर सकते हैं। इन टेक्स्ट की जगह पे आपका कोई भी कस्टमाइज टेक्स्ट हो सकता है। प्रेजेंटेशन आपको करना है, किस तरह से ये हम प्रेजेंटेशन करेंगे वही मैं आपको ये बता रहा हूँ कि भी कहाँ हम कैसे इसको एडजस्ट करेंगे। तो मैंने ये मेरा एक सेटअप था, इसको मैंने अब ये चेंजेस कर दिए। इसमें मैं शेडो अप्लाई करना चाहता हूँ, इफेक्ट में जाएंगे, स्टाइलाइज में हम जाके इसकी ड्रॉप शेडो अप्लाई कर देते हैं। ये देखिए ड्रॉप शेडो से ये इसका लुक आ जाएगा। इसकी size, opacity, X Y axis में हम जाके इन वैल्यूज़ को कम कर सकते हैं। flyer में जैसे मैंने ये दिखाया, शेडो ब्लर इसका अमाउंट कम किया, और साथ ही साथ में मैं इसका चाहता हूँ कि इसकी एक्स और Y axis 2.25 to the horizontal, 2.25 to the vertical, थोड़ा सा नज़दीक हो जाए। तो ये एक शेडो का यूज़ किया। अब मैं चाहता हूँ कि ये दोनों टेक्स्ट अलग हो जाएं, तो अलग करने के का रीज़न भी मैं बताऊंगा कि भी मैं चाहता हूँ ये जो टेक्स्ट है इसको मैंने एक अलग से टेक्स्ट बॉक्स में लिया और यहाँ प्रेजेंट इसको मैं नीचे ही करूँगा इस तरह से। ये बिजनेस का अलग हो गया। इसे मैं थ्री डी, थ्री डी में शो करना चाहता हूँ, एम्बोज्ड लेटर शो करना चाहता हूँ। तो इसके लिए हम जाएंगे इफेक्ट थ्री डी, थ्री डी में हम जाएंगे एक्सट्रूड एंड बेवल। तो एक्सट्रूड एंड बेवल करने पर ये कुछ इस तरह से टेक्स्ट को एक्सट्रूड कर देगा। मुझे इस तरह से नहीं चाहिए। मैंने इसमें शेडो अप्लाई कर रखी, पहले तो उस शेडो को हटाया जाए। हटाने के लिए अपीयरेंस पैनल में जाएंगे और वहाँ से हम इसको हटा देंगे। तो जो भी इफेक्ट हम लगाते हैं उनको नन करना हो तो अपीयरेंस पैनल उसके लिए है, वहाँ से हम उनको इफेक्ट्स को नन कर सकते हैं। ये अपीयरेंस पैनल ओपन करेंगे, हमने ड्रॉप शेडो लगा रखा है, इसको मैं ड्रैग करके डस्टबिन में डाल देता हूँ, ये हट जाएगा। अब मैं इसमें इफेक्ट अप्लाई करता हूँ थ्री डी एक्सट्रूड। तो यहाँ से हम इसको एक्सट्रूड लेंगे, और देखिए कुछ इस तरह से जैसे ही डायरेक्शन दिखा रहा है इसका वैसे ही ये एक्सट्रूडिंग कर देगा। तो मैं इसका डायरेक्शन वगैरह सारा ज़ीरो कर देता हूँ, ऐसे ज़ीरो कर देता हूँ, या फिर मैं यहाँ से फ्रंट भी कर सकता था। सपोज कीजिए ये मैंने वापस कैंसिल किया, एक्सट्रूड, ये जो आ रहा है वैल्यू आने देंगे, इसको हम यहाँ से फ्रंट यूज़ कर लेंगे। फ्रंट यूज़ करने के बाद में हम इसमें जो है इसकी जो है विड्थ बढ़ाएंगे, इसके एक्सट्रूड की लेवल को बढ़ाएंगे। मैं यहाँ से चेंज कर, सॉरी, मैं यहाँ से इसको वैल्यू दे देता हूँ जो भी, हाँ क्लासिक यूज़ करते हैं। देखिए 50 पॉइंट की जो एक्सट्रूड की जो डेप्थ आई है वो ये इस तरह से दिखाई दे रहा है, एम्बोज्ड थोड़ा दिखाई दे रहा है। इसका डेप्थ को मैं थोड़ा कम करता हूँ, 25 करता हूँ, इससे आधा करता हूँ, कंट्रोल हो रहा है, 20, थोड़ा और कम कर देते हैं। और यहाँ से डबल लेयर्ड भी ले सकते हैं, कस्टमाइज ऐसे शेडेड आएगा, ये अलग-अलग वेरिएशन है। अभी जैसे मैंने इसको ओके किया तो जो मैंने एम्बोजिंग लिया है वो इस तरह से दिखाई दे। थोड़ा इसको और फाइन करते हैं, दोबारा हटाते हैं इसको हम, effect three D extrude and bevel, जो हाइट आ रही है इसको हाइट को हम यहाँ से पहले कम करते हैं, इतना रखना चाहते हैं। अब मैं यहाँ से इनको ज़ीरो कर देता हूँ फ्रंट करने के बजाय, एंगल वगैरह, और क्लासिक मोड लेता हूँ। थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, इसका 2 पॉइंट्स कर लेते हैं। क्लासिक मोड में 2 पॉइंट, 2 पॉइंट भी ज़्यादा है और कम करते हैं इसको, तो इसको 25 रहने देते हैं। इसकी हाइट हम यहाँ से कम कर देते हैं, बेवल की हाइट कम करने पर ये थोड़ा सा ऐसा हो जाएगा, हाइट थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। ये होता है एम्बोज्ड लेटर में तैयार करना। अभी भी देखो हाइट काफ़ी ज़्यादा है, चेंज करेंगे, एक्सट्रूड एंड बेवल में जाएंगे, इसको 1 और अंदर की तरफ ऐसे कर देंगे इनसाइड। अब इनसाइड करने पर थोड़ा और कम हो गया, दोबारा हम इसको 2 पॉइंट करके ये ऐसे भी कर सकते हैं। कलर चेंज करना हो तो हम यहाँ से टेक्स्ट में जाकर कलर चेंज कर सकते हैं, कलर गाइड में जाकर कलर का वेरिएशन डाल सकते हैं, कलर में यहाँ से चेंज कर सकता हूँ इसका, जैसा कलर चाहिए वैसा। तो ये होता है कि एम्बोज्ड लेटर हमें शो करना हो तो यहाँ से मैंने इसीलिए ये दोनों टेक्स्ट अलग किए भी मुझे एक में एम्बोज्ड लेटर शो करना है, एक में सिर्फ इफेक्ट स्टाइलाइज यूज़ करनी है, इसकी ड्रॉप शेडो यूज़ करना है। जो भी वैल्यू आ रही है मिनिमम, जैसे मैं इसको अब मैं करता हूँ 1.25 axis Y and blur amount only 1, थोड़ा सा धुंधला कम कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। ये हमारा हो गया। अब डिटेल अगर हमें इसमें ऐड में हमें कोई डिटेलिंग टाइप करनी हो तो हम यहाँ से डिटेलिंग टाइप कर सकते हैं।
इसमें कुछ भी हो सकता है, यानी कि कंपनी का या जो भी flyer से रिलेटेड जो मैटर है वो हम मैटर यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं, टाइप कर सकते हैं। फॉन्ट साइज़ उसके अकॉर्डिंग, फॉन्ट भी हम सिंपल सा यूज़ करेंगे। जो लेट्स से टाइम्स रोमन मैंने यूज़ किया है तो टाइम्स रोमन फॉन्ट लेंगे यहाँ से और इस तरह से हम टेक्स्ट को प्रेजेंट करेंगे। अब आती है बात कि ये तो हमने सारा बैकग्राउंड वगैरह क्रिएट किया है, इसके अलावा अब मुझे यहाँ पे कुछ इमेजेस कटिंग करके रखी हैं, जैसे मैंने स्कैन किया है उसको हमने फ़ोटोशॉप में, इसमें थोड़ा सा हमें फ़ोटोशॉप का भी यूज़ करना पड़ेगा, हमें फ़ोटोशॉप भी आना चाहिए, कोई भी flyer design करते हैं तो उस फ़ोटोशॉप में हम उस फ़ोटो का इमेज हटाएंगे, बैकग्राउंड हटाएंगे और यहाँ एज ए ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड उसको इंपोर्ट करेंगे। तो मैंने कुछ दो एक इमेजें मैंने यहाँ पे बना रखी हैं, तो मैं उसको इंपोर्ट करता हूँ place command, file menu place option से। आ, इसको मैं इमेज, जैसे ये एक मेरा इमेज है, इसको मैंने ये लिया और यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ, थोड़ा इधर की तरफ कर देता हूँ। अब मैं चाहता हूँ कि ये एग्जैक्ट इस पे ही आए, यहाँ पे ये जो बाउंड्री है इसकी ये यहाँ तक आई है, इतना एरिया नहीं दिखाई दे, तो मैं इसको पावर क्लिप कर सकता हूँ। Power clip in the sense इसको मैं क्लिपिंग मास्क के थ्रू ये रेक्टेंगल शेप बनाऊंगा इसके ऊपर। पहले तो इसे हम एम्बेड करेंगे और इसको रास्टराइज करेंगे एक इमेज में, object menu and rasterize as a transparent background, इसका बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट रहेगा एज ए, और इस पर मैं यहाँ से क्या करता हूँ, एक रेक्टेंगल शो करता हूँ। इस रेक्टेंगल में ही मैं इसको क्लिपिंग कर दूंगा। थोड़ा सा रेक्टेंगल को मैं बढ़ा देता हूँ यहाँ से यहाँ तक। इन दोनों को सेलेक्ट करके कंट्रोल सेवन शॉर्टकट है क्लिपिंग मास्क के लिए। अब मैं यहाँ इसको प्लेस कर सकता हूँ एग्जैक्ट इस बाउंड्री से। थोड़ा बढ़ा देते हैं, कंट्रोल शिफ्ट ब्रैकेट की हेल्प से हम डाउन शिफ्ट करेंगे इसको। तो इमेज के साथ हम कैसे एक flyer design कर सकते हैं उसका तरीका है ये। अब एक और इमेज मैंने ले रखी है तो मैं उसे भी यहाँ पे प्लेसमेंट करना चाहता हूँ। एम्बेड इमेज, इमेज को हम कन्वर्ट करेंगे, रास्टराइज करेंगे नॉर्मल लेयर में ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड के साथ, और उसे हम एक रेक्टेंगल शेप में, हम चाहें तो इसको सर्कल शेप में भी कर सकते हैं, बट हमें यहाँ पे डिज़ाइन के लिए हमने बैकग्राउंड पहले ही हमने तैयार कर रखा है, तो जो स्पेसिफाइड स्पेस हमने रखा वहाँ ही इसे प्लेस करना है, बट बाउंड्री को बिल्कुल ऐसे अलाइन करते हुए। तो इन दोनों को हम एक साथ सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सेवन से इसको पावर क्लिप यानी कि क्लिपिंग मास्क कर देंगे। तो ये हमारा एक इमेज और आ गया। इस तरह से मैं इसको एडजस्ट करूंगा। ऊपर की तरफ है तो हम ऐसे कंट्रोल शिफ्ट ब्रैकेट की हेल्प से अरेंज करेंगे इनका ऑर्डर लाइक दिस, ओके।
तो ये तो हुई बात इनकी। अब कुछ जैसे सोशल मीडिया आइकन्स होते हैं वो हमें डिज़ाइन में शो करने होते हैं, तो सोशल मीडिया आइकन भी हम इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे मैं ये मल्टीपल टाइम इसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ। जैसे मुझे तीन लगाना है, ये ऊपर के तीन लगाना है या ये चार हमें आइकन लगाना है और साथ साथ में उनका टेक्स्ट भी प्रेजेंट करना है, तो मैं इसको चार बार डुप्लीकेट कर देता हूँ ऑल्ट के साथ ड्रैग करते हुए और कुछ सर्कल्स ड्रॉ करता हूँ। इन सभी को अलग करने का तरीका ये है कि आप इनको मास्किंग कर दीजिए। तो ये मैंने सर्कल का साइज़ लिया, अभी मुझे यही सर्कल का साइज़ रखना है और इसी में मुझे फिट करना है। थोड़ा सा मैं इसको और छोटा कर देता हूँ, इतना। सेलेक्ट करेंगे और यहाँ लाएंगे इसको हम। मुझे फेसबुक का आइकन लेना है और इस सर्कल में हमें क्लिपिंग करनी है इतना। तो पहले इमेज को छोटा करेंगे ताकि इसमें रिकॉर्डिंग आ सके। थोड़ा और छोटा करेंगे इसको, control shift bracket up and down करके ऐसे चेक करेंगे, तो दिखाई दे रहा है हमें, ओके। तो कंट्रोल वाई वायर फ्रेम देखना हो तो हम ऐसा वायर फ्रेम देख सकते हैं और इस इमेज को हम कन्वर्ट करेंगे एम्बेड इमेज, रास्टराइज भी कर सकते हैं ऐसे। रास्टराइज करने के बाद में कंट्रोल वाई, ओके, इन दोनों को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल सेवन, थोड़ा सा हमारा सर्कल इसमें बड़ा रह गया या फिर हमने जो फेसबुक का आइकन जो है वो छोटा नहीं किया या इसको ज़्यादा छोटा कर दिया है, तो हम इसके अंदर एडिट करेंगे, जाएंगे और इसको ऐसे, ये मैं इसको एज ए बाउंड्री यूज़ करते हुए कर लेता हूँ, या इस सर्कल को मैं छोटा कर सकता हूँ। इमेज को छोटा बड़ा करना है तो इमेज को ले लेता हूँ, मैं यहाँ से इमेज ले लेता हूँ, वो ज़्यादा आसान रहेगा मेरे लिए कि भी इसको शिफ्ट के साथ, ऑल्ट शिफ्ट के साथ, थोड़ा बहुत बाउंड्री अगर इससे बाहर भी जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गया, ये कंट्रोल, इससे हम बाहर आ जाएंगे। तो ये एक मैंने सर्कल की जो साइज़ तय की उस साइज़ तय में मैंने इसको क्लिप कर दिया। अब जैसे ये क्लिप हो गया तो इसको हम छोड़ देते हैं, इसको ऑल्ट के साथ ड्रैग करते हैं, रिलीज़ करेंगे। इसमें हम डबल क्लिक करेंगे, इसके अंदर और भी आइकन है, जैसे मैं इसको ऐसे ड्रैग करता हूँ तो अलग-अलग डुप्लीकेट करने की ज़रूरत नहीं थी, मैंने इसी को ही किया। ये प्लेस किया दो, ऑल्ट के साथ ड्रैग करेंगे, डबल क्लिक करने पर ये एडिटिंग मोड में जाएगा। थर्ड आइकन हमारा जैसे यूट्यूब का है तो इसको फिर बाहर आएंगे, ऑल्ट के साथ ड्रैग करते हुए इसके अंदर हम वापस जाएंगे। एक और आइकन हमने प्लेस करना है जैसे ट्विटर का, तो लाइक दिस हम ऐसे क्लिपिंग मास्क का ऐसा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये चार आइकन भी हमें जैसे इनमें यूज़ करने, इनको डुप्लीकेट करने की ज़रूरत नहीं थी, हम वैसे भी कर सकते हैं। तो अरेंज करेंगे इनका सीक्वेंस, एक इनको रिवर्स मोड में शो करने के लिए यहाँ पर एक पट्टी बना देंगे, ऐसे इसमें स्ट्रेचेस यूज़ करते हुए कलर ब्लू कलर का इसमें, और कंट्रोल ब्रैकेट की हेल्प से हम इसमें अरेंजिंग करेंगे, ऑर्डर ऑफ ऑब्जेक्ट अलाइन करेंगे, रिसाइज करेंगे एग्जैक्ट ए फोर साइज़ का हमने flyer का डिज़ाइन लिया है तो उसी साइज़ में, और इनको अब हम प्लेस करेंगे। यहाँ मैंने जैसे लिखा ट्विटर का आईडी लिख देंगे, यूट्यूब का आईडी लिख देंगे इसके आगे, और इसके आगे इंस्टा का आईडी लिख देंगे। इन सबको आपस में अलाइन करना है, तो इनको आपस में सेंटर अलाइन कर देंगे ऐसे। क्या सेलेक्ट हो गया, ये हो गया आर्ट बोर्ड के अकॉर्डिंग। तो आर्ट बोर्ड के अकॉर्डिंग नहीं करना है तो उसके लिए हम करेंगे अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन। अब ये आपस में जो सिलेक्शन किए हुए हैं इनके अकॉर्डिंगली आपस में एक दूसरे को हॉरिजॉन्टल वर्टिकल या वर्टिकल सेंटर कर दे, ऑलरेडी हो चुका है। अब इसको हम वापस यहाँ पे प्लेस कर दें। टेक्स्ट टाइप करना है, कोई दिक्कत नहीं है, टेक्स्ट टूल लेंगे, फेसबुक जो भी आईडी है वो आईडी का यहाँ पे हम टाइप करके reverse order, white colour, Facebook, Insta ID, जैसे भी आईडी हो वो हम आईडी यहाँ लगा सकते हैं। ये मैंने एक एग्जांपल सेट किया है, दिखाया है, दिखाने के लिए कि भाई ये यहाँ पे इस तरह से हम प्रेजेंट कर सकते हैं डिज़ाइन साइड। ठीक है, तो ये होता है एक एडवर्टीजमेंट बनाना, एक flyer बनाना, business flyer बनाना। मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, उसके अंदर मैंने ये बताया है कि कैसे लोगो हम कहाँ प्लेस कर सकते हैं, लोगो कैसे बना सकते हैं, सिंपल सा, टिपिकल सा, जैसा भी वो हम बना करके ऐसे प्लेसमेंट देंगे। ये जो सारा एडजस्टमेंट है, ये जो सारा संयोजन है, ये प्रेजेंटेशन है, इसको हम कहते हैं डिज़ाइनिंग। जो हमने क्रिएट किया है, बैकग्राउंड बनाया है, लोगो बनाया है, ये इसका क्रिएशन के अंदर आता है, क्रिएटिविटी के अंदर आता है। जितनी अच्छी क्रिएटिविटी आपकी होगी उतना ही बढ़िया आप लोगो इस एप्लीकेशन की हेल्प से आसानी से बना सकते हैं। सारा डिपेंड करता है आपके स्किल लेवल पर। That's all for this video. Thank you.